नमस्कार, मैं Saurabh Mishra स्वागत करता हूं आप लोग का अपने यूट्यूब चैनल E Gurukul में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं B L I I zero one one की बुकलेट नंबर टू का यूनिट नंबर सिक्स, जिसका टाइटल है Physical Processing। जो स्टूडेंट्स CLIS का कोर्स कर रहे हैं उनके लिए तो वीडियोस हेल्पफुल है ही, साथ में जो स्टूडेंट्स कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं DSSSB, NVS के लिए या केंद्रीय विद्यालय के लिए, उनके लिए भी वीडियोस बहुत हेल्पफुल होने वाली हैं, क्योंकि बेसिक्स हम लोग जो CLIS में पढ़ रहे हैं वो बहुत ज़्यादा फंडामेंटल्स चीज़ें हम लोग को बताता है library science के फील्ड में। तो ऐसे स्टूडेंट्स जो केंद्रीय विद्यालय, नवोदय, DSSSB के लिए तैयारी कर रहे हैं, NET/JRF के लिए भी अगर वो प्रिपेयर कर रहे हैं, तो ये वीडियोज़ उनके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकती है। सो स्टूडेंट्स, वीडियोज़ देखते रहिए, वीडियोज़ पसंद आए तो ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए अपने स्टूडेंट्स के साथ। हम लोग अपनी इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं, देखते हैं चैप्टर नंबर सिक्स क्या पढ़ना है हमें। चैप्टर नंबर सिक्स का टाइटल है Physical Processing। Physical Processing देखेंगे क्या होती है, क्या बेसिक डेफिनेशंस होती हैं Physical Processing की, वो पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग जो अपना फर्स्ट टॉपिक होगा प्रोसेस ऑफ Physical Processing, ठीक है, पर्पस ऑफ Physical Processing, हम लोग किस पर्पस से Physical Processing करते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। Next steps in Physical Processing, किस तरह के स्टेप्स को फॉलो करते हैं Physical Processing को करने में। And the last is material required for Physical Processing। बहुत छोटा सा यूनिट है, बहुत बहुत ज़्यादा डिटेल्स इसमें हम लोग नहीं जाएंगे, बहुत ज़्यादा डिटेल्स में हम लोग इन सब चीज़ों को नहीं कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि बहुत बेसिक सी चीज़ें हैं, बट ये बहुत फंडामेंटल्स हैं, ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए आपके जो एग्जाम्स होते हैं उसमें। चलिए, Physical Processing क्या होती है। देखिए, कोई भी बुक जब आप या कोई भी लाइब्रेरियन में के पास कभी भी कोई बुक आती है, ठीक है, स्टोर से या पब्लिक पब्लिशर्स की तरफ से, तो वो सीधा उठा के उसको शेल्फ्स में नहीं डिस्प्ले करता है। उससे पहले उसको कुछ वर्कआउट करना पड़ता है, उसमें कुछ चीज़ें मेंटेन करनी पड़ती हैं, कुछ रिकॉर्ड्स मेंटेन करते करने पड़ते हैं। इसी को हम लोग बोलते हैं Physical Processing, ठीक है। इस Physical Processing में आप बुक्स को या जो भी आपके स्टडी मटेरियल्स हैं उसको इस तरह से मेंटेन करते हैं, इस, इस तरह से डिज़ाइन करते हैं ताकि वो शेल्फ में लगाई जा सकें और जो रीडर्स हैं, जो आपके यूज़र्स हैं library के, वो उसको ईजिली एक्सेस कर सकें और ईजिली आपको वापस शेल्फ में रख सकें, ठीक है। इन सब प्रोसेसेस को हम लोग Physical Processing के अंडर में इंक्लूड करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, before books and other library items can be shelved and then circulated from the library, they need to be physical prepared. Physical processing is mainly about getting book, getting book ready for the shelving so that they can be located, used and returned to the library from where from which they originated. Each item in the library must go through physical processing. Physical process is therefore refers to all such routines that library undertake to make books ready for circulation and to take steps to prolong their shelf life. ठीक है, हम लोग जो बुक्स को शेल्फिंग से पहले का जो काम करते हैं उसको लेबलिंग करना, उसकी मेंटेनेंस जो भी थोड़ा बहुत होता है, कवरिंग करना या बाइंडिंग करना, वो सारी चीज़ों को हम लोग Physical Processing में लाते हैं, ठीक है। आगे नेक्स्ट देखते हैं, कुछ स्टेप्स के बारे में पढ़ते हैं, क्या-क्या स्टेप्स फॉलो करने पड़ते हैं Physical Processing को करने समय।
यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग फाइव मेजर स्टेप्स को फॉलो करेंगे या फॉलो करने पड़ते हैं, जिसमें सबसे पहला स्टेप्स आता है हम लोग का inspection. जब भी हमारे पास कोई बुक आती है तो हम उसको प्रॉपरली या थॉरली inspection करते हैं कि कोई पेजेस मिसिंग तो नहीं है, सीक्वेंसिंग नंबर ठीक है, कहीं पेजेस फटे नहीं हैं, या हमने जो बुक मंगाई थी जिस तरह से, जिस वॉल्यूम जिस टाइटल से बुक मंगाई थी वही बुक हमारे पास अवेलेबल हुई है या वही बुक आई है कि नहीं, इन सब चीज़ों को हम लोग inspection की कैटेगरी में देखते हैं, ठीक है। The book should be examine for the physical defects such as damage cover, tight binding और फोल्डर पेजेस, ठीक है। अगर कुछ ऐसी चीज़ें हों, बाइंडिंग थोड़ी सी ख़राब हो, लीफ निकले हुए हों पेजेस, या पेजेस फटे हुए हों, डैमेज्ड हो, वो टाइटल ना आया हो जो आपने मंगाया है, तो उसको हम लोग रिटर्न कर सकते हैं, ठीक है। इसमें हम लोग सबसे पहले जो क्या करते हैं, ईज टाइटिंग बुक बाइंडिंग, मतलब जो बुक की टाइट बाइंडिंग होती है। कुछ ऐसे बुक्स होते हैं ना, आप देखें बहुत टाइट बाइंडिंग होती है, वो प्रॉपरली खुलती नहीं है, उसको मेंटेन करने में थोड़ा टाइम लगता है, वो सारी चीज़ें हम लोग पहले से ही करके तब उसको शेल्फिंग में करते हैं। ओपन अनकटेड पेज, कभी कभी देखते हैं आप पेजेस नहीं कटे हुए होते हैं, ठीक है, उनको हम लोग स्केल से या सीज़र से हम लोग डिफरेंट अलग करते हैं, तब उसके बाद हम लोग उसकी शेल्फिंग करते हैं। वो चीज़ें हम लोग को ध्यान में रखनी होती हैं। तो ये था हम लोग का फर्स्ट स्टेप, जिसमें हम लोग inspection के थ्रू ये सारी चीज़ें करते हैं before shelving the books. Next है reinforcing paper back paper books, मतलब कुछ ऐसी बुक्स आती हैं जिनमें कवर्स नहीं होते। जैसे अगर मैं एग्जांपल लेता हूँ ये वाली बुक्स, ठीक है, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, आपको ये थोड़ा सा रिवर्स दिखेगा क्योंकि मैं फ्रंट कैमरे से वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इसमें कोई अलग से कवर नहीं है, ठीक है। अब कुछ आपने देखोगे पेपर जैकेट कवर आता है, ठीक है, उसको हम लोग अलग से लगाते हैं सो that कि जो फ्रंट पेज है वो थोड़ा सा सेफ रहे और उसके जो ऊपर का कवर है वो ख़राब हो और हम उसको बाद में टाइम के साथ रिप्लेस कर सकते हैं। तो कुछ ऐसे पेपर्स को लगाना या न्यूज़पेपर को कवर करना या उस पर पॉलीथीन लगाना, ये सारे काम, मतलब पॉली बैग्स को से उसको कवर करना, ये सारे काम हम लोग करते हैं रीइंफोर्स पेपर बुक्स में, ठीक है। नेक्स्ट है आइडेंटिफिकेशन। बुक्स को लगाने से पहले कुछ हम आइडेंटिफिकेशन मार्क्स लगाएंगे, उसमें स्टैंपिंग करेंगे, उसको कॉल नंबर देंगे, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम लोग करते हैं। जिसमें सबसे पहले हम लोग देखा ना stamping books for proof of ownership, ठीक है। अब आप ये बुक देखिए, इसमें हम लोग ने जो भी जिस भी लाइब्रेरी के आप मतलब लाइब्रेरियन है वहाँ पे आका वहाँ का आपका लाइब्रेरी के स्टैम्प्स आपकी बुक्स में होने चाहिए, ठीक है। और वो स्टैम्प्स आपके फ्रंट पेज पे, कवर पेज में, कुछ इनर पेजेस में आपके होने चाहिए। वो डिपेंड करता है लाइब्रेरी टू लाइब्रेरी वो कहाँ कहाँ बुक्स लगा रहे हैं। नेक्स्ट है लेबलिंग करना। बुक्स की लेबलिंग करने का मतलब होता है कॉल नंबर्स लगाना, ठीक है। आप यहाँ पे देख रहे होंगे ये कॉल नंबर यहाँ पे लगा हुए हैं और हर जगह बुक्स के बहुत सारे पोर्शंस में ये कॉल नंबर्स हम लोग मेंशन करते हैं सो that कि बुक्स को प्रॉपरली आइडेंटिफाई किया जा सके और उसको जहाँ पे भी हम लोग शेल्फिंग करते हैं वहाँ पे हम लोग उसको आराम से लोकेट कर सकें।
नेक्स्ट है प्रिपरेशन फॉर circulation. अब उसको जब हमने उसकी फिजिकल चीज़ें सब कुछ मेंटेन कर दी, लेबलिंग कर ली, स्टैंपिंग कर ली, अब उसको हम रेडी कर रहे हैं circulation के लिए, ठीक है। circulation का मतलब उसको इशू करना या उसको रिटर्न करना, इस सब चीज़ों के लिए। उससे पहले हम लोग क्या करेंगे, बुक कार्ड लगाएंगे, ठीक है। मैं इसी बुक के हेल्प से आपको बता रहा हूँ। ये देखिए, ये लास्ट पेज है इस बुक का, ये बुक कार्ड लगा हुआ है, ठीक है। इसमें स्टेपल्ड है ये अलग से, ठीक। अब इसी के अंदर ये आपको एक कार्ड मिलेगा, ठीक। ये कार्ड आपको बुक कार्ड के बारे में इंफॉर्मेशन देता है, किस स्टूडेंट ने कौन सी बुक कब इशू कराई है, ठीक है, कॉल नंबर क्या है बुक का, बुक के टाइटल क्या है, इसका पेज क्या है, इसका जो भी बेसिक डिटेल्स हैं इसमें, वो सारी चीज़ें आपको इसमें बुक में कॉल नंबर इस इस बुक में बुक कार्ड में मिल जाएगी। और ये सबसे लास्ट में आपकी जो बुक होती है उसके सबसे लास्ट पेज में आपको इसको लगाना होता है, सो that कि इस बुक के रिकॉर्ड ये कहाँ कहाँ सर्कुलेट हुई थी, किसके पास गई थी, कौन इसको कितने टाइम तक लेके रखा था, ये सारी चीज़ें आपको इसमें मिल जाएँ। नेक्स्ट है बुक पॉकेट। यही बुक पॉकेट होता है, ठीक है, ये वाला बुक पॉकेट जो मैंने आपको बताया, इसी में हम लोग ये बुक कार्ड रखते हैं, ठीक है। और फिर एक ड्यू डेट स्लिप, यही सेम चीज़ आपको ड्यू डेट स्लिप कि किसके पास कौन सी बुक है, कौन सी बुक ड्यू है, ये सारी चीज़ें हम लोग इस बुक कार्ड में मेंटेन करके रखते हैं सारा। नेक्स्ट है preparation for call number tags, और ये जो कॉल नंबर टैग्स है उसको प्रिपेयर करना, ये सारी चीज़ें अलग अलग क्लासिफिकेशन स्कीम से अलग अलग लाइब्रेरीज़ अपने लेवल पे जो भी उनकी सुविधा होती है उसके हिसाब से करते हैं। ये सब चीज़ें कैसे की जाती हैं आने वाले क्लासेस में या फिर हम लोग हायर स्टडीज़ में जब B L I S M L I S आप लोग पढ़ेंगे तो वहाँ पे चीज़ें आपको ये सब डिटेल्स में देखने को मिलेगी। यहाँ से बस आप इतनी चीज़ें रखिए कि हम लोग जब बुक्स को सर्कुलेट करने चाहते हैं या सर्कुलेट करना करने से पहले कुछ उसकी प्रिपरेशन करते हैं जिसको हम लोग फिजिकल प्रोसेसिंग में या फिजिकल प्रोसेसिंग के अंडर में देखते हैं। तो ये कुछ स्टेप्स थे जिनको हम लोग बुक को पहले सर्कुलेट करने से पहले की चीज़ें हम लोग देखते हैं या करनी पड़ती हैं। कुछ मटेरियल्स का रिक्वायरमेंट होता है बुक्स को फिज़िकल प्रोसेसिंग के जो प्रोसेस होते हैं उसको कंप्लीट करने के लिए, जिसमें सबसे पहले हम लोग library लेबल्स देखते हैं। अलग अलग मैंने बताया आपको लेबलिंग करनी होती है, उन सब चीज़ों का मटेरियल लगता है। Library प्रॉपर्टी स्टैम्प्स, ठीक है, आपको स्टैंपिंग करनी होती है। Library की बुक्स हैं, किस library की बुक हैं, उस library के बुक के नाम की जो स्टैंपिंग होती है वो आपको करनी पड़ेगी। इंक पैड आपको चाहिए जिसमें आप ब्लैक इंक या रेड इंक, आप जो भी ब्लू इंक इस्तेमाल करना चाहे कर सकते हैं अलग अलग कामों के लिए। जैसे अगर सपोज़ आप वाइंडिंग आउट करना चाहते हैं बुक्स को तो उसमें रेड इंक लगाते हैं कि हमने ये बुक्स हटा दी हैं। जब एंट्री करते हैं, इन करते हैं बुक्स को, तो उसको हम लोग ब्लू या ब्लैक स्टैम्प से, जैसे भी बुक्स की वो चीज़ें हों। बुक पॉकेट अभी मैंने आपको दिखाया, बुक पॉकेट हम लोग को बनानी पड़ती है बुक को सर्कुलेट करने से पहले, ठीक है। बुक कार्ड्स भी रखने होते हैं जिसके ये डायमेंशंस आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे, ये डायमेंशंस होते हैं बुक कार्ड के या बुक कैटलॉग कार्ड के नहीं, ठीक है। मैं आपको कैटलॉग कार्ड दिखाता हूँ, ये देखिए ये रहा कैटलॉग कार्ड, ठीक है। आने वाले स्टडीज़ में आप पढ़ेंगे।
यहाँ पे नीचे एक होल होता है जिसकी वजह से ये कैबिनेट के अंदर चलाता है। आप अगर ये ये बॉक्स देख रहे होंगे यहाँ पे, ठीक है, ये कैटलॉग का, का, का कैबिनेट है, इसी के अंदर ये सारे होते हैं। और यहाँ पे आप देखिए दो लाइन मिलेंगे आपको, ये फर्स्ट इंडेंशन, ये सेकंड इंडेंशन और थर्ड इंडेंशन यहाँ पे हिडन होती है। और ये कैटलॉग कार्ड कैसे बनता है, ये भी ये भी एक बुक के प्रोसेसिंग में इस्तेमाल होने वाला इंस्ट्रूमेंट है, जिसमें हम लोग पहले बुक्स की जितनी भी डिटेल्स होती हैं वो सारी यहाँ पे मेंशन करते हैं और वो कैटलॉग कार्ड कैबिनेट में रख देते हैं, सो दैट कि स्टूडेंट्स कभी भी आए या कोई भी रीडर आए तो उस कैबिनेट से देख के उसको बुक की लोकेशन आराम से या ईजिली पता चल जाए, ठीक है। बुक टैग्स लगाते हैं, बुक्स का लेबलिंग करते हैं, जो भी हम लोगों ने देखा यहाँ पे, ये कॉल नंबर लगाना या स्टैंपिंग करना, ये सब चीज़ें। ड्यू डेट स्लिप्स भी हम लोग मेंशन करते हैं इसी बुक में ही, सो दैट कि कभी भी कोई स्टूडेंट अगर कोई बुक बहुत ज़्यादा देर तक लेके रखा हुआ है या उसकी ड्यू डेट्स आ गई हैं तो वो चीज़ें हम लोग को ईजिली आराम से पता चल जाए, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये बस एक छोटी सी बेसिक सी यूनिट थी बुक प्रोसेसिंग के लिए, सॉरी प्रोसेसिंग के लिए बहुत छोटा सा यूनिट है। अगर आप लोग अपने CLIS की बुकलेट देखेंगे तो वहाँ पे भी चार पांच पन्नों में ये चीज़ें ख़त्म कर दी गई हैं। बट हाँ, कुछ बेसिक चीज़ें हैं बुक सर्कुलेट करने से पहले, कुछ हमारे फंडामेंटल्स ही स्ट्रॉन्ग करती हैं यूनिट। सो स्टूडेंट्स ये यूनिट यहीं तक हम लोग आई गेस कि अपनी जो नेक्स्ट वीडियोस होंगे उसमें ये चीज़ें और ज़्यादा डिटेल्स में पढ़ेंगे, या जब आप लोग लाइब्रेरी साइंस के मास्टर्स कोर्स या बैचलर कोर्सेज में जाएंगे तो इन सब चीज़ों को आप बहुत ज़्यादा डिटेल्स में स्टडी करेंगे। मेरी और भी वीडियोस जो BLIS है MLIS की हैं वो आप लोग को यूट्यूब में मिल जाएंगी, वहाँ से आप इसको चेक कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स ये वीडियो यहीं तक। आई होप कि चीज़ें आप लोग को क्लियर होंगी। कोई डाउट, कोई पॉइंट अगर आप मिस कर रहे हो, जो छूट गया हो, वो नीचे आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं, मैं वहाँ आपको आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।